नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका किसान मित्र और आप देख रहे हैं MK AGRICULTURE. किसान भाइयों, MK AGRICULTURE में आपका बहुत बहुत स्वागत है और अभी हम खड़े हैं छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से बैगन लगा हुआ है। किसान भाइयों, ज़्यादा देर ना करते हुए हम आपको मिलाते हैं यहाँ के सफल किसान से जो बहुत ही यूनिक तरीके से यहाँ पर खेती कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
नमस्कार जी।
नमस्कार। तो सबसे पहले मैं आपका परिचय जानना चाहूँगा और हमारे किसान भी जानना चाहेंगे, तो सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए।
मैं छोटे लाल पटेल भैया, ग्राम धोसेरा से, जिला रायपुर।
जी, रायपुर।
ये देखिए भैया, बैगन का खेती किया हुआ है, ग्राफ्टेड है। इसको पाँच महीना छः महीना का तुड़ाई हो गया।
अच्छा अच्छा, एक मिनट एक मिनट, ये जो आप बैगन है अभी तक पाँच महीना तक आपने इसका तोड़ाई किया, तो लगभग कब तक, कब लगाए थे आपने इस बैगन को?
हाँ, एक सौ इस बैगन को लगाए हुए कम से कम वही सात महीने के करीब करीब हो गया, पाँच हाँ।
सात महीने सात महीने। किसान भाइयों, जैसा कि आप ये पूरा फील्ड देख रहे हैं, अभी जो ये बैगन का पौधा है सात माह का है और सात माह का है और अभी तक आपने इसमें कितने माह से तोड़ाई कर रहे हैं?
कम से कम चार पाँच महीना हो गया, पाँच महीने।
चार पाँच महीने। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप सुन रहे हैं, किसान भाई बता रहे हैं कि ये जो बैगन है इन्होंने अब तक इसमें जो है पाँच महीना तक इन्होंने तोड़ाई किया हुआ है।
जी।
तो ये जो आप बैगन लगाए, थोड़ा सा हम आगे चलते हैं।
जी सर।
ये बैगन लगा हुआ है, तो ये ग्राफ्टेड बैगन है।
जी।
अच्छा, तो आपने ग्राफ्टेड बैगन को ही क्यों चुना?
ग्राफ्टेड बैगन को इसलिए चुना के पहले मैं नॉर्मल पौधा लगाता था।
जी, नॉर्मल लगाते थे, तो नॉर्मल लगाते थे तो क्या समस्या आती थी उसमें?
जी। तो भैया मेरे यहाँ मर जाता था नीचे से, ज़मीन प्रॉब्लम कुछ भी समझो।
अच्छा अच्छा, जी जी जी, अच्छा अच्छा,
फिर मेरे को एक जन मिले शुभम भाई माना बस्ती से, तो वो बताए मेरे को कि भैया चार पाँच पौधा ले जाओ, इसको ट्राई करके देख लो, नहीं मरेगा।
हाँ,
तो मैं पाँच पौधा लाया, दो साल हो गए अभी तक नहीं मरा।
अच्छा अच्छा।
तो फिर
आपने सबसे पहले कितना पौधा लाया था?
चार पौधा लाया था।
चार पौधा लाए थे और आपने उसको चार पौधे को लगाया, तो वो पौधा अभी भी है?
जी। अभी भी पौधा है, अभी मतलब फला हुआ है, अभी देखेंगे अपन।
जी जी जी,
<laughs> एकदम फला हुआ है, चार महीना तक मतलब दो साल तक कुछ नहीं हुआ, अभी भी बराबर है।
बराबर है।
तो फिर उसके बाद में मैं बोला चलो अब लगा देता हूँ, तो एक एकड़ में लगा दिए, तो ये चल रहा है भैया।
अच्छा अच्छा, अभी एक एकड़ में लगा।
जी।
किसान भाइयों, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, किसान भाई हमें बता रहे हैं कि इन्होंने सबसे पहले बैगन की खेती कर रहा था, तो उस वक्त जो है कुछ समस्या आती थी, पौधे मरने की समस्या आती थी। उसके बाद इन्होंने बताया कि इन्हें एक भैया मिले जिन्होंने बताया कि हमारे यहाँ ग्राफ्टेड पौधे हैं, तो उन्होंने ग्राफ्टेड पौधे कुछ कितने पौधे दिए थे आपको?
मेरे को चार पौधे दिए थे।
चार पौधे दिए थे। किसान भाइयों, इन्होंने चार पौधे से चार पौधे से आपने शुरुआत किया था, यानी कि प्रैक्टिस प्रैक्टिकल के लिए,
मतलब उन्होंने फोकट में दिया था मेरे को, प्रैक्टिकल कर लो करके हैं।
प्रैक्टिकल करने के लिए।
तो चार को मैं लगा के देखा तो अच्छा फला, नहीं सूखा।
हाँ
तो मैं बोला चलो बढ़ा के देखते हैं। तो फिर भाई से बात किया तो फिर एक एकड़ में लगाया हूँ, अच्छा मुनाफा हुआ मेरे को।
हाँ हाँ, अच्छा मुनाफा हुआ। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि किसान भाई हमें बता रहे हैं कि इन्होंने 10 पौधे से शुरुआत किया था और 10 पौधे से लेकर आप देख सकते हैं अभी एक एकड़ के एरिया में बैगन लगा हुआ है। और आप देख सकते हैं बैगन की ग्रोथ भी कितना शानदार है। अभी तक आपने कितना इसमें तोड़ाई किया है?
इसको चार महीना पाँच महीना तोड़ लिया मैं आराम से।
चार महीना पाँच महीना तोड़ाई कर लिया। आप कितने दिन के अंतराल में इसका हार्वेस्टिंग करते हैं, तोड़ाई करते हैं?
जी। तुड़ाई तो इसका पर डे चलते ही रहता है, एक दो एक दो क्विंटल के आसपास रोज़ तोड़ते हैं हम तो।
अच्छा अच्छा, एक दो कुंटल आपका जो है डेली का तोड़ाई होता है और अभी तक आपने पाँच महीने करीब बैगन की तोड़ाई कर रहे हैं।
जी। जी जी। हाँ।
अच्छा अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया है। और अभी तो ग्रोथ भी बढ़िया हो रहा है, काफ़ी शानदार फल फूल भी हम देख सकते हैं, काफ़ी बेहतर तरीके से आ रहा है।
फल फूल है देखो।
तो मैं आपसे एक चीज़ जानना चाहूँगा, ये जो आप खेती किए हैं सिंपल तरीके से किए हैं या फिर ड्रिप इरिगेशन में किए हैं?
नहीं, ड्रिप वाला नहीं है भैया, सैंपल है मेरे पास, ड्रिप नहीं है।
सिंपल है। किसान भाइयों आप देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं कैमरा को इधर घुमाना चाहूँगा, आप इधर देख सकते हैं कि किस प्रकार से खेती किया गया। इसमें ना ड्रिप है और ना मल्चिंग है, फिर भी आप देख सकते हैं प्लांट की ग्रोथ किस प्रकार से है और फ्रूटिंग इसमें किस प्रकार से है। आप ये देख सकते हैं पूरा फल और पूरा पौधा लगा हुआ है। और आप ये देख सकते हैं नीचे में ये जंग, जो जंगली भाटा है, ये पौधा जो है जंगली भाटा में ग्राफ्ट किया हुआ है और इसमें जो फ्रूटिंग फ्लावरिंग अभी भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से आ रही है। तो बहुत सारे किसान भाइयों का ये कहना रहता है कि क्या बिना ड्रिप इरिगेशन के ग्राफ्टेड बैगन की खेती या ग्राफ्टेड टमाटर की खेती या ग्राफ्टेड मिर्च की खेती संभव है? तो हम किसान से ही आपको बताना चाहेंगे, क्या बिना ड्रिप इरिगेशन से इसकी खेती संभव है?
जी।
हाँ, क्योंकि इन्होंने प्रैक्टिकल किया है चार पौधे से और एक एकड़ के एरिया में जो लगा हुआ है वो बिना ड्रिप इरिगेशन के लगा हुआ है। तो जो भी किसान भाई बिना ड्रिप इरिगेशन के ग्राफ्टेड बैगन की खेती करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि बिना ड्रिप इरिगेशन के भी इसकी खेती हो सकती है। और थोड़ा सा हम और दिखाना चाहेंगे, आप आपका फील्ड देखना चाहेंगे।
जी सर आइए।
ये जो बैगन है, ये कौन सा बैगन आपने लगाया है?
दो सौ बारह है सर।
212, VNR का 212 नंबर।
जी।
हाँ, इसका फल का साइज क्या रहता है?
फल का साइज अगर जैसे थोड़ा सा जैसे तुड़ाई रोकोगे तो चार सौ ग्राम तक आ जाता है, नहीं तो दो सौ ग्राम नॉर्मल पौधा है देखो, दो सौ ग्राम तो आराम से आ जाता है।
अच्छा अच्छा जी, तो थोड़ा सा मैं हमारे किसान भाइयों को आपसे ये सलाह लेना चाहेंगे या ये जानकारी देना चाहेंगे कि जब ने आपने इसका प्लांटेशन किया तो आपको इसमें किस किस प्रकार की समस्या का सामना करना पड़ा, किस किस प्रकार की बीमारियां लगती है और किस किस प्रकार का आपने इसमें दवाई डाला है?
इसमें वही जैसे फंगीसाइड का है उसको चला देते हैं, और जो जैसे थोड़ा हल्का फुल्का कीड़ा ईरा का है इसको चला देते हैं, बाकी तो ज़्यादा मैं नहीं चलाता।
अच्छा अच्छा जी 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 जी।
और
तो जैसे कि फंगिसाइड में आप कौन सा यूज करते हैं?
ये नेटिव चलाते हैं हम।
अच्छा अच्छा। और जैसे कि आ, क्या, जैसे कि आप बता रहे हैं क्या, क्या बोलते हैं, कीटा कीड़ा वगैरह लग जाते हैं, उसके लिए आप कौन सा दवाई चलाते हैं?
कीड़ा हम्म। कीड़ा वगैरह के लिए नॉर्मल है, जैसे अगर नहीं मानता तो कोराजान चला दो, नहीं तो पहले हल्का फुल्का दवाई चलाओ, जब नहीं माने जब कोराजान को डालो तो नहीं आएगा, एक बार डालो पंद्रह दिन के लिए फुर्सत।
फुर्सत।
जी।
अच्छा, मतलब हम पंद्रह दिन के अंतराल में हम कीटनाशक का छिड़काव कर सकते हैं।
जी जी जी।
तो किसान भाइयों आप ये देख सकते हैं बिना ड्रिप इरिगेशन के बैगन की खेती किस प्रकार सफल तरीके से किया गया है। तो मैं अब हम जानना चाहेंगे कि जो हमारे किसान भाई हैं इन्होंने इस पर कितना इन्वेस्ट किया था और अब तक इन्होंने अब तक कितना आमदनी कर लिया और आगे अब अब आगे आने वाले समय में ये जो पौधा है इससे कितना आमदनी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपने जा, जानना चाहूँगा कि आपने एक एकड़ के एरिया में जो बैगन की खेती लगाया है तो आपका इसमें कितना पौधा लग गया है?
जी। वो तीन हज़ार पौधा लग गया भैया।
तीन हज़ार पौधे।
जी।
और प्रति पौधा आपको कितने में मिला था?
दस रुपये भाई।
दस रुपये में, यानी कि तीन हज़ार पौधे का आपका खर्च हो गया तीस हज़ार तीस हज़ार।
तीस हज़ार।
और अभी तक आपने इसमें कितना लागत लगाया है?
लागत इसमें ऐसा हो गया कि मतलब तीस हज़ार का हो गया, बीस हज़ार का लागत लगा दिया, पचास हज़ार।
तीस, पचास हज़ार।
और मैं एक लाख कर लिया तो मतलब पचास मेरा निकल गया, वो भी निकल गया पचास।
निक, निकल गया। यानी कि अभी तक आपने इसमें एक लाख से प्लस का मुनाफा बेच चुका है।
जी।
और अभी आप इस बैगन को और कितने महीने तक चला सकते हैं?
कम से कम पाँच छः महीना वो चलाऊँगा।
पाँच छः महीने और चला सकते हैं।
जी।
तो किसान भाइयों, आप देख रहे हैं इन्होंने अभी तक इसमें जो है तीस हज़ार का इनका पौधा हो गया था और इन्होंने बीस हज़ार का इनका दवाई वगैरह का खर्च, यानी कि इन्होंने अभी तक इसमें पचास हज़ार लागत लगाया था और अभी तक इन्होंने एक लाख से प्लस का बेच चुका है और अभी ये लगभग लगभग पाँच माह और चलेगा।
जी जी।
हाँ तो आपको और क्या लगता है कि इससे और आप कितना का इनकम कर कर सकते हैं?
कम से कम कुछ नहीं तो एक लाख तो कमा ही लेंगे आराम से।
आराम से।
जी।
चलिए ठीक है, आपसे मिलकर हमें बहुत अच्छा लगा और आज का जो आपने जानकारी दिया हमारे किसान भाइयों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा, बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा।
जी सर।
तो किसान किसान भाइयों, अभी तक हम जो आपको बता रहे थे या हमारे किसान भाई भी आपको बता रहे थे कि इन्होंने जो चार पौधा लाया हुआ था वो दो साल तक चल रहा है। तो यही वो बैगन है, अब यही वो पौधा है, देख सकते हैं इसमें अभी जो है फल पूरा लगा हुआ है और ये बैगन अभी तक दो साल का हो गया है।
हाँ यही वो पौधा भी है। हाँ।
अब देख सकते हैं इधर दो पौधा है, उधर दो पौधा है और अभी भी इसमें फल फूल आ ही रहा है।
हाँ। कुछ नहीं हुआ उसको, दो साल का हो गया कंप्लीट, अभी भी देखो फल ही रहा है।
हाँ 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 और ये बैगन का पौधा नहीं, पेड़ है। तो किसान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। जल्द मिलेंगे और एक नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।